नमस्कार साथियों, इस वीडियो में nasa की जो dragonfly rotorcraft मिशन है उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारा सोशल मीडिया हैंडल है जहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं और इस पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव चीज़ आपको प्रोवाइड किया जाता है जिससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो आइए देखते हैं nasa का जो dragonfly rotorcraft मिशन है इसके बारे में। तो देखिए, जो dragonfly rotorcraft will be launch by the American space agency in 2027 to study Titan, the largest moon of Saturn. तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे देखने को ये मिल रहा है कि जो ये nasa है वो क्या करेगी, अपने इस मिशन को कब लॉन्च करेगी, तो 2027 तक लॉन्च करने वाली है, ठीक है। यानी कि काफ़ी ज़्यादा भी टाइम है, अभी 22 चल रहा है, यानी कि 5 साल अभी टाइम है इसको लॉन्च करने में, ठीक है। और किस लिए ये लॉन्च करेगी, तो इसका एम ये है कि ये स्टडी करेगी। किसका स्टडी करेगी, तो जो Titan है, यानी कि Titan क्या है, तो जो Titan है वो लार्जेस्ट मून है पूरे सेट, जो Saturn है ना, Saturn क्या है, ये एक प्लेनेट है जिसका सबसे बड़ा मून, यानी कि सबसे बड़ा मून कौन सा है, तो Titan है, ठीक है। तो ये आप इसको जी के एज ए जी के इसको याद किए होंगे, अगर नहीं किए हैं तो नोट कर लीजिए कि जो Titan है वो Saturn का सबसे लार्जेस्ट मून है और उसको ही स्टडी करने के लिए ये मिशन लॉन्च करेगी nasa 2027 में लॉन्च करेगी। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट है Dragonfly rotorcraft is scheduled to be launched in 2027 and reach the Selk crater region on Titan in the year 2034। यानी कि इसको लॉन्च तो किया जाएगा 2027 में, लेकिन जो सेल क्रेटर रीजन है, यानी कि जो ये क्षेत्र है सेल क्रेटर Titan का, वहाँ तक पहुँचने में इसको लग जाएगा लगभग सात साल लग जाएगा, ठीक है। यानी कि सत्ताईस से चौंतीस कितना हुआ, सात साल हुआ, तो सात साल लग जाएगा उसको वहाँ तक पहुँचने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि 2027 में लॉन्च होगा, लेकिन जो सेल क्रेटर रीजन है वहाँ तक पहुँचने में, Titan के जो सेल क्रेटर रीजन में वहाँ जाने में 2034 तक टाइम लग जाएगा, यानी कि सात साल लगेगा। The spacecraft weighing less than 1000 pounds will look similar to a military transport helicopter. यानी कि जो ये एस्केप, जो स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया जाएगा उसका वजन कितना होगा, तो 1000 पाउंड का होगा, जो एकदम सिम, किसके सिमिलर होगा, जो मिलिट्री ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर होता है ना, जो मिलिट्री में as a transport helicopter use किया जाता है उसके जैसा वो दिखेगा, ठीक है। उस तरह उसका लुक रहेगा, उस तरह का दिखेगा और उसका वजन मात्र 1000 पाउंड का होगा। It will operate like a drone to understand the composition of Titan and conduct research to understand the origin of life on Earth. यानी कि ये कैसे ऑपरेट किया जाएगा, तो जैसे एक ड्रोन को ऑपरेट किया जाता है, यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं, इसका फोटो ड्रोन जैसा ही दिख रहा है आपको। तो ड्रोन जैसे ऑपरेट किया जाता है ना, उस तरह इसको ऑपरेट किया जाएगा और इस, इसको उस वजह से क्या होगा कि अंडरस्टैंडिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। जो भी कंपोजिशन है Titan का, कंपोजिशन मतलब क्या होता है कि वो किस किस चीज़ से मिल के बना है, और रिसर्च को कंडक्ट करने और समझने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। जो ओरिजिन है लाइफ का ऑन अर्थ, अर्थ पे जो लाइफ का क्या ओरिजिन है उस चीज़ को समझने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। This would be the first aircraft on the Saturn's moon and the first ever fully controlled atmospheric flight on any moon. तो ये क्या होगा कि पहला एयरक्राफ्ट होगा Saturn के मून पे, और पहला सबसे पहला होगा fully control atmospheric flight on any moon, यानी कि जितने भी मून है यूनिवर्स में उसमें सबसे पहला ये क्या होगा, fully control, control atmospheric flight होगा, ठीक है। It will be the first flying machine targeting a celestial body in the outer solar system. ये पहला फ्लाइंग मशीन हो जाएगा जो क्या करेगी, सेलेस्टियल बॉडी को टारगेट करेगी जो आउटर सोलर सिस्टम है, जो यानी कि जो बाहरी सौरमंडल है उसको। Titan is the large target of NASA dragonfly rotorcraft since it is an ideal destination to research prebiological chemistry, astro astrobiology and potential habitability of an extra terrestrial world. यानी कि जो जो Titan होगी वो क्या होगी, nasa का, nasa जो dragonfly का, nasa dragonfly rotorcraft है उसका एक आइडियल डेस्टिनेशन होगा जिसपे वो रिसर्च करेगी pre biological chemistry, astrobiological and potentially habitat of an extra terrestrial world. तो इन सब चीज़ का वो क्या करेगी, रिसर्च करेगी Titan पे। Using all the radar image from Cassini spacecraft for over 13 years, scientists have successfully characterized cell crater region, the future destination of the Dragonfly rotorcraft. यानी कि जो एक रडार है जिसका नाम क्या है, कैसिनी स्पेसक्राफ्ट, जिससे क्या करे लग, पिछले तेरह साल से उस पर नज़र रखी हुई है, ठीक है, उस पर उससे रडार का इमेज ले रही है। तो उससे साइंटिस्ट सक्सेसफुली क्या किए हैं, जो सेल क्रेटर रीजन है उसको करेक्टराइज किए हैं, यानी कि उसको पहचाने हैं, उसके बारे में जाने हैं। The future destination वो क्या है, जो सेल क्रेटर रीजन शुरू में ही बताए थे, जहाँ पे क्या करेगी ये लैंड करेगी, तो वो सेल क्रेटर रीजन है, वहाँ पे पहुँचने में कितना टाइम लग जाएगा, तो सात साल लग जाएगा, ठीक है। तो उसको अभी तक तेरह साल से उसको क्या किया जा रहा था, बाय यूजिंग रडार इमेज उसको करेक्टराइज किया जा रहा था साइंटिस्ट द्वारा। तो वही क्या होगा, फ्यूचर डेस्टिनेशन होगा dragonfly rotorcraft mission का। Researcher used angle shadow and radar reflectively to accurately determine the surface properties. जो रिसर्चर्स हैं वो क्या करेंगे, एंगल शैडो का यूज करेंगे, ठीक है, और रडार का, जिससे क्या होगा कि रिफ्लेक्टिवली एक्यूरेट तरीके से उस चीज़ को डिटरमाइन किया जाएगा, यानी कि जो सर, सरफेस का प्रॉपर्टीज़ है कि क्या गुण है उस सरफेस पे, क्या क्या चीज़ फाउंड किया जा रहा है, उसको सही तरीके से परखने के लिए क्या किया जाएगा, एंगल शैडो रडार का यूज किया जाएगा। They were able to map six terrain in the site, और जो पूरे साइट में है तो वहाँ पे छः मतलब एरिया को वो बाई मैप क्या, क्या करेंगे, जान पाएंगे, ठीक है। Which help them measure the rim weight of the shell crater, जो क्या करेगी, उनकी मदद करेगी वेट करने, measure the rim height of the shell crater, जो सेल क्रेटर है उसका रिम हाइट को मेजर करने में भी वो काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट है this will enable the smooth landing of NASA rotorcraft and help in its accurate exploration of Titan. देखिए इससे ये होगा कि जो जो लैंडिंग होगा nasa का rotocraft होगा वो एकदम स्मूथ होगा, यानी कि बढ़िया तरीके से होगा। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत सारा मिशन ऐसा हुआ कि बस लैंडिंग में थोड़ा सा गड़बड़ी की वजह से वो मिशन फेल कर गया। तो इस वजह जो शुरू से ही परखा गया है उस जो, जो सेल क्रेटर रीजन है तेरह साल से लगातार उसको परखा गया है, तो इससे यही हेल्प होगा कि उसको हम लोग स्मूथली क्या कर सकते हैं कि लैंडिंग करा सकते हैं। तो nasa ऐसा काम करेगी और एक्यूरेटली क्या करेगी, एक्सप्लोर करेगी जो Titan का सरफेस वगैरह है उसको। Dragonfly is set to land on an equatorial dry region of the Saturn's moon. और जो dragonfly को कहाँ पे लैंड कराया जाएगा, तो जो इक्वेटोरियल ड्राई रीजन है सैटर्न के जो मून है जिसका नाम क्या है Titan, तो वहाँ पे उसको क्या किया जाएगा, लैंड कराया जाएगा। Which has फिर frigid and thick atmospheric having hydrocarbon. जो क्या है फ्रिजिड है उसका रीजन और थिक है यानी कि मोटा है, ठीक है, और उसका एटमॉस्फेयर क्या है मोटा है जिसमें हाइड्रोकार्बन काफ़ी ज़्यादा है, हैविंग हाइड्रोकार्बन, तो हाइड्रोकार्बन की मात्रा वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। While liquid methane rain frequently occur in Titan, it is more like a desert seen on the earth with the presence of dunes, small mountains and an impact crater. चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, using the data obtained from the Cassini spacecraft. जो पहले से ही जो कैसिनी स्पेसक्राफ्ट है उसके द्वारा जो भी मतलब डेटा लिया गया है, ऑब्टेन किया गया है, प्राप्त किया गया है साइंटिस्ट द्वारा, वो क्या कर रहे हैं कि scientist were able to analyse, तो साइंटिस्ट उससे एबल हो गए हैं यानी कि समर्थ हैं उस चीज़ को एनालाइज करने में। Less than ten percent of Titan surface, यानी कि दस परसेंट से कम ही, मतलब जो पूरा Titan है ना उसका मात्र दस परसेंट, माने यानी कि दस परसेंट से कम ही चीज़ को क्या कर पाए हैं, एनालाइज कर पाए हैं अभी तक। This means that there is a possibility of presence of a small river and landscape that remain unnoticed. यानी कि इसका ये मतलब निकलता है कि वहाँ पे मतलब जो छोटे-छोटे नदी हैं, लैंडस्केप हैं, उनको उनके होने का चांसेस ज़्यादा है, that remain unnoticed, जिसको अभी तक क्या किया गया है, अननोटिस किया गया है। तो वो उसको आगे इस मिशन के थ्रू नोटिस किया जाएगा, सब कुछ रिसर्च किया जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त हुआ। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए ज़रूर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद।